क्या आप परेशान हैं कि OBE यानी Open Book Exam अपने स्मार्टफोन से कैसे दें? क्या ये एग्ज़ाम लिखकर होंगे या टाइप करके? इसमें तीन घंटे किस किस चीज़ों के लिए मिलेंगे? अगर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई तो क्या करें? इन सभी प्रश्नों के उत्तर इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं, so please watch till the end. सबसे पहले कैम स्कैनर। दोस्तों, इस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर पर जाकर आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं, क्योंकि अपने आंसर शीट को आप एज it is photo खींचकर नहीं डाल सकते हैं। आपको अपने आंसर शीट को स्कैन करना होगा पहले और इसे पीडीएफ में कन्वर्ट करना होगा। जब आप इसे इंस्टॉल करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस स्क्रीन पर आएगा। स्टेप टू, आप अपने ईमेल आईडी से इसे लॉगिन करें। यहाँ पर मेरा फ़ोन नंबर लिखा है, बट आप ऐसा ना करें, आप बेटर होगा आप इसे लॉगिन करें या फिर रजिस्टर करें अपने ईमेल आईडी से और नेक्स्ट पर क्लिक करें। स्टेप तीन, स्टार्ट स्कैनिंग पर क्लिक करें और ओपन हो जाएगा आपका फ्रंट कैमरा। स्टेप चार, इसका प्रयोग करने से आपको एग्जाम के अंत में ही करना है। स्टेप पांच, अपने आंसर शीट को उठाकर सीधा रखिए और फोटो स्कैनर, कैम स्कैनर से, कैमरे से इसे क्लिक कीजिए और फोटो का साइज एडजस्ट करना ना भूलें। नीचे येलो घेरे में जो बटन है इसे प्रेस करें। स्टेप सिक्स, यहाँ आपने स्कैनिंग की प्रक्रिया शुरू हो जाती है और एक बार आप येलो घेरे पर क्लिक कर दें जो कि सेव का ऑप्शन है। अब आपके सामने एक कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा। इस पर क्लिक करके अपने अपने जितने भी शीट्स लिखी हैं आपने one two three four five six बारी बारी से क्लिक करते जाएं, क्लिक कर जाएं और फोटो खींचते जाएं। याद रहे आपको एक शीट के ऊपर ए फोर यानी कि सिंपल फोटो कॉपी के लिए जो प्रयोग होने वाले शीट है, ओके, उस पर साइन करना ना भूलें। हर शीट, हर शीट के ऊपर आपको टॉप पर अपना सिग्नेचर, अपना रोल नंबर, अपना नेम और पेपर कोड और शीट नंबर जरूर लिखें। दोस्तों, सबसे पहले आप एक प्लेन पेपर पर ऐसा नेम, डेट, टाइम, पेपर व एग्जाम रोल नंबर लिख दें। इसे आप ब्लैक या ब्लू पेन से भी लिख सकते हैं, लेकिन बाकी शीटों पर आपको बॉल ब्लू पेन से ही लिखना होगा। और हर शीट में ऊपर अपना नाम, रोल नंबर, पेपर कोड व साइन करना ना भूलें और स्कैन करते वक्त फोटो कटे ना, इसका भी पूरा ध्यान रखें। अब यहाँ ऊपर पीडीएफ का ऑप्शन आ जाएगा, जैसा कि आप ग्रीन सर्कल में देख सकते हैं। जिस सीक्वेंस में आपने फोटो खींची है वो सीक्वेंस नंबर वन टू थ्री फोर लिखा आ जाएगा। बस एक बार आप पीडीएफ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें, सारे पेज की पीडीएफ एक बार में ही बन जाएगी।
इसके आगे की जानकारी के लिए मैं आपको ड्यू के गाइडलाइंस को पढ़कर समझा देता हूँ। ये भी जानना बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पहले पेज पर ये बात साफ कर दी गई है कि इस एग्जाम को देने के लिए विद्यार्थी अपने नोट्स, अपने टेक्स्ट बुक्स, अपने रेफरेंस बुक की सहायता ले सकते हैं। और अब यहाँ कुछ विद्यार्थी सोच रहे होंगे कि क्या वे अपने ट्यूशन टीचर्स की सहायता भी ले सकते हैं, तो रुकिए, इसके लिए भी गाइडलाइंस में आगे कुछ बातें कही गई हैं। पेज नंबर टू पर विद्यार्थियों को कुछ बातें ध्यान रखने को कहा गया है। एग्जाम से एक घंटे पहले शांति वाले माहौल में चले जाएँ, जहाँ आपको तीन घंटे तक कोई डिस्टर्ब ना करे, पूरी रोशनी आए, एक घड़ी का प्रयोग जरूर करें और पानी की बोतल अपने साथ जरूर रखें। पेज नंबर तीन पर उन्होंने हेल्प बुक व स्टडी मटेरियल का प्रयोग पर भी ज्यादा जोर दिया है। पेज नंबर चार पर यह बताया गया है कि इस Open Book Exam में कौन-कौन से विद्यार्थी हिस्सा ले रहे हैं। इसमें थर्ड ईयर के S O L, N C W E B regular के जो विद्यार्थी हैं वो इस हिस्सा ले ही रहे हैं। साथ ही जिन बच्चों के थर्ड ईयर में बैक आ गई थी वो भी विद्यार्थी इस एग्जाम में हिस्सा ले रहे हैं। पेज नंबर पांच पर थोड़ा और इम्पोर्टेंट हो जाता है, इसमें पूरा प्रोसेस लिखा है। यहाँ विद्यार्थी को एग्जाम के कम से कम तीस मिनट पहले बैठने को कहा गया है। जैसे ही विद्यार्थी लॉगिन करेगा उसका क्वेश्चन पेपर सामने हो जाएगा और टाइमर शुरू कर दिया जाएगा। क्वेश्चन पेपर ओपन करने का पासवर्ड आपको मेल या एसएमएस के माध्यम से दे दिया जाएगा, लेकिन यहाँ मेरा यानी कि Saurabh Pandey का अनुभव ये कहता है कि पासवर्ड नहीं होगा। किसी भी क्वेश्चन के लिए कोई पासवर्ड नहीं रखा जाएगा, क्योंकि सभी विद्यार्थियों के लिए अलग-अलग पासवर्ड बनाना बहुत मुश्किल है, तो इसकी आप चिंता ना करें। इसी पेज पर आगे वहीं ब-, कुछ बातें लिखी गई हैं जो मैंने आपको इस वीडियो में पहले ही बता दिया है। एक और बात ध्यान रहे, पेज नंबर दो पर मैं आपको दोबारा लेकर चलना चाहूंगा। यहाँ पर एक मॉक एग्जामिनेशन यानी कि एग्जाम के ठीक एक वीक पहले विद्यार्थियों से मॉक यानी कि डेमो एग्जाम देना होगा, ताकि अवेयर विद्यार्थियों को अवेयर किया जा सके कि एग्जाम कैसे एक्चुअली होगा। तो ये बात आपको याद रहे कि आपको एक सप्ताह पहले आपका एक मॉक एग्जामिनेशन डीयू कंडक्ट करवाएगी, तो इसमें आप जरूर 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 हिस्सा लें। लेकिन एक बात जो न्यू है वो ये है कि जैसे ही आपकी आंसर शीट सक्सेसफुली अपलोड होगी तो आपको एक मेल या मैसेज आ जाएगा, और अगर आपको किसी प्रकार का मेल या मैसेज नहीं मिलता है इसका मतलब है कि आपकी आंसर शीट ठीक से अपलोड नहीं हुई है। तो याद रहे, इसलिए आपको ट्रायल एग्जाम में हिस्सा जरूर लेना है, जो कि ठीक एक वीक पहले आपकी परीक्षा से होने वाला है। पेज नंबर छह पर ये बात साफ तौर पर आपको बताया गया है कि दो घंटे पहले आपको दो घंटे आपको केवल लिखने के लिए व एक घंटे एक्स्ट्रा आपको लॉगिन, स्कैन व वेबसाइट पर अपलोड करने के लिए आपको टाइम दिया गया है। दोस्तों, अपना एडमिट कार्ड ठीक से जरूर पढ़ें, क्योंकि एग्जाम तीन सेशन में होंगे। फर्स्ट साढ़े सात बजे शुरू होगा जो सुबह होगा, सेकंड सेशन सवा, साढ़े ग्यारह बजे, ओके, और थर्ड सेशन आपका साढ़े तीन बजे शाम को शुरू होगा।
पेज नंबर सात पर ये बात शायद शायद अब तक किसी को नहीं बताई गई है और लेकिन ये और काफ़ी किसी वीडियो में भी यूट्यूब पर आपको नहीं बताया गया होगा, तो इसको इन्फॉर्मेशन को ध्यान सुने कि कुछ ऐसा पेज आधे घंटे पहले आपको भरना होगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लें और इसे भरने की प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। यदि ना समझ आए तो मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, जो मेरा नंबर है nine eight seven one five two three one zero six. और आप मेरे आ, मैं जो भी मदद कर पाऊँ आपके इसके लिए, तो आप फ्यूचर में आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मैं फ्यूचर में आपकी और भी मदद कर सकूँ। पेज नंबर आठ पर यह बात और साफ तौर पर कर दी गई है कि यदि ई फॉर्म को भरते वक्त कोई भी भूल हो जाती है तो इसके लिए विद्यार्थी स्वयं जिम्मेदार होगा। अन्य जानकारी के लिए आप हॉल टिकट को प्राप्त करके डब्ल्यू डब्ल्यू प्राप्त करने के लिए W W W D U एक डॉट डी यू एक इन पर जाएं और यदि कोई प्रॉब्लम आती है तो विद्यार्थी अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड भूल गया है तो डी यू के हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क करें, जो कि आपको आसानी से गूगल पर मिल जाएगा। एक प्रश्न जो हर बार पूछा जा रहा है कि इंटरकनेक्टिविटी को लेकर, तो मैं बता दूं कि सिर्फ एग्जाम को शुरू में, एग्जाम की शुरुआत में ही आपको 0.5 जीबी का डाटा लगेगा exam paper, question paper download करने में बस, और इसके बाद आपको इंटरनेट की जरूरत नहीं है। ये एग्जाम आप किसी दोस्त या परिवार या अन्य सदस्य के फ़ोन से भी दे सकते हैं, परंतु फ़ोन याद रहे फोर जी ही होना चाहिए। आप केवल ब्लैक या ब्लू पेन का प्रयोग ही करें। अगर आपको डायग्राम बनाना है तो आप पेंसिल का प्रयोग कर सकते हैं। Open open book exam का रिजल्ट कब आएगा, अगला प्रश्न ये रहा है, तो याद रहे इसका आंसर भी ड्यू ने गाइडलाइंस में मेंशन करा है कि Open Book Exam का रिजल्ट जुलाई के अंत यानी 2020 के जुलाई तक के अंत तक आ जाएगा, यानी कि ठीक एक महीने के अंदर अंदर इसका रिजल्ट भी बता दिया जाएगा। एग्जाम को देने के लिए आप किसी भी ट्यूशन टीचर की सहायता नहीं ले सकते हैं, ओके, और अगर ऐसा किया जाने पर आपकी परीक्षा को रद्द कर सकता, किया जा सकता है। For more information comment in the box, आप नीचे कमेंट करें, मैं आपके सभी प्रश्नों का उत्तर देता रहूंगा। और अन्य अपडेट्स के लिए भी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much for all of you for watching this video completely.